Life में कभी कभी ऐसी सिचुएशंस में फंस जाते हैं हम कि आ, निकलना बड़ा मुश्किल होता है। और इसी सब सिचुएशन से इंस्टेंट निकालने के लिए ही मैंने आप लोगों को Goddess Hecate की की के लिए बोला था कि वो की रखिएगा और उससे आप लोगों को हेल्प मिलेगी। और ये हेल्प मिली है किसी को। आ, हमेशा सक्सेस स्टोरीज़ में हमने लव रिलेशनशिप या इस तरह की कुछ चीज़ें हमेशा देखी हैं और बहुत ज़रूरी है, सब अपनी अपनी जगह पे बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ के लिए। लेकिन इनके साथ जो हुआ है वो आप ज़रूर ध्यान से सुनिएगा। बहुत बहुत सैड भी है कि इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, बट हाँ इनको हेल्प जहाँ से मिली है वो सब चीज़ें भी ध्यान से सुनिएगा, ताकि कोई भी इंसान जो इस तरह की सिचुएशन में अपनी लाइफ में कहीं फंसा हुआ है तो वो आसानी से निकलने के लिए Goddess Hecate की चाबी की मदद ले सकता है, उनको पुकार सकते हैं कि आप किसी भी परेशानी में हैं तो वहाँ से निकल पाएँ। ठीक है, ये लिखते हैं, फर्स्ट वॉल्फ की स्टोरी शेयर करती हूँ। मैं एक चांडाल के हाथों सताई जाती थी। सुबह शाम मैं उस इंसान से डरती रहती थी। मैं सजना संवरना तक तो छोड़ दिया था, हमेशा एक आतंक में रहती थी। फिर एक दिन आपकी वीडियो पॉपअप हुई जो लोमड़ की कहानी की थी, जिसमें ये था कि हम सुबह उठते ही एक बार लोमड़ महाराज की जय हो बोला करें, और मैं ऐसे करने लगी। मैं पांच बार बोलती हूँ लोमड़ महाराज की जय हो, और आज मैं उस इंसान से बिल्कुल नहीं डरती हूँ, फेस टू फेस लड़ती हूँ और अब डिवोर्स के लिए स्टैंड ले रही हूँ, जो कभी मैंने सोचा न था। आ, ये मैं मेरे एक्स हस्बैंड के बारे में बोल रही हूँ। थैंक यू सुमन जी, आपको आपकी वजह से हुआ ये सब, थैंक यू सो मच. अच्छा, ये जो लोमड़ महाराज की बात कर रही हैं, ये मेरा ज्ञान 24 का चैनल है, उस पर मैंने ये चीज़ वहाँ पे बोली थी। जिस तरह से हम यहाँ पे वॉल्फ मैजिक बिगिन नाउ करते हैं या वॉल्फ की चैटिंग करते हैं तो वॉल्फ स्पिरिट एक्टिवेट होता है, वैसे ही फॉक्स स्पिरिट है, लोमड़ है। ओके, वो हमारे पुराणों में भी मेंशन है। तो वो पुराणों में क्या लिखा हुआ है उसके बारे में, किस तरह से उसका नाम अगर हम सुबह ले लेते हैं तो एक प्रोटेक्शन में रहते हैं, वो मैंने वहाँ पे की, मेंशन किया है ज्ञान 24 पे, और वही देख के इन्होंने किया है जिससे इनको हेल्प मिली थी। ओके, अच्छा, इसके बाद सेकंड स्टोरी भी ये लिख रही हैं। ये लिखती हैं, आ, मैं मेरी एक फ्रेंड से कांटेक्ट करने की बहुत कोशिश कर रही थी वन ईयर से, जो कि हो नहीं पा रहा था। मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान थी, कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। एक दिन आप Goddess Hecate की वीडियो लेकर आई, मुझे अच्छा लगा, इजी भी था। इजी तो है, बहुत इजी है, क्योंकि आपको सिर्फ एक की अपने पास हमेशा रखना है। तभी मैंने बोला है कि Goddess Hecate की की ना जिन लोगों ने नहीं रखी है प्लीज़ आज के आज रख लो, बहुत इजी है। कहीं भी कभी भी फंस गए, चाबी अपने हाथ में ली, प्रे किया, कॉल किया और आप इंस्टेंट मिरेकल्स होते हुए देखोगे, क्योंकि लोगों को दिख रहे हैं। ओके, आ, फिर ये लिखती हैं कि और मैंने अपनी विश Goddess Hecate को बोला की लेकर, और देखते ही देखते रास्ता इजी होता चला गया। अचानक कुछ ही दिनों में मेरी फ्रेंड से इजीली कांटेक्ट हुआ और कॉल में बात हो गई। मेरी फ्रेंड भी बहुत खुश हुई। अच्छा, लास्ट में ये लिखती हैं, मैं सेल्फ डिपेंड नहीं होने की वजह से एक्स हस्बैंड की घर पे ही रहती हूँ फ़िलहाल। उसने मुझे मुझसे बदला लेने के लिए बिजली का बिल नहीं भरा था। बिजली वालों ने आकर बिजली काट दिया था। मैं और मेरी सत्रह साल की बेटी गर्मी और अंधेरे में एक हफ्ते से थे। So this is really very, I don't know how people can do like this, but फिर आगे लिखती हैं ये, मैंने की लेकर Goddess Hecate से प्रे किया और अपनी प्रॉब्लम बोलकर विश मांगा और केक और कैंडल की ऑफरिंग भी की। मेरे एक देवर ने बिजली का बिल भर दिया और एक वीक में ही बिजली आ गई मेरे घर। मैंने किसी से भी कोई रिक्वेस्ट नहीं की थी, उन्होंने खुद मेरी हेल्प की और आपने अपने भाई को बहुत डांटा। Goddess Hecate की मैजिक इंस्टेंट होती है। Thank you goddess Hecate, thank you Suman ji. आप हमारे सामने रोज़ नई नई प्रोसेस लाते हैं जिससे हमारी लाइफ बहुत ही आसान हो रही है। Thank you so much. आप मेरी ये सक्सेस स्टोरी अपने चैनल पे शेयर कर दीजिए ताकि लोग और भी मोटिवेट हो पाएँ। Thank you and thank you. So this is really, क्या बोलूँ मैं इसके लिए, कोई वर्ड नहीं है कि इतनी सारी प्रॉब्लम्स कोई फेस कर रहे हैं एंड अगर Goddess Hecate ने इनकी हेल्प की है then we are really grateful to her. And इसीलिए मैं बोल रही हूँ आप सबको कि अपनी अपनी विशेज़ अलग है, विशेज़ को छोड़ दीजिए, किसी के कॉल आना, शादी होना, जॉब मिलना, वो सब वो सब तो होना ही है, वो सब तो चाहिए ही, राइट। लेकिन उसके अलावा क्या होता है लाइफ में, हम बहुत बार ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स में फंस जाते हैं कि इंस्टेंट समझ नहीं आता क्या करें। ओके, सो इंस्टेंट एकदम हेल्प मिले, कुछ ऐसा Goddess Hecate की चाबी या फिर वॉल्फ मैजिक बिगिन नाउ, इस तरह के चांस आप लोगों को तुरंत प्रॉब्लम से बाहर निकालते हैं। एंड कभी भी होप लूज मत करिए। बहुत सारे टेक्निक्स हैं अब तो। एक टाइम था कि हमें लगता था कि क्या करें, समझ नहीं आता था, कुछ चीज़ों के बारे में पता ही नहीं था, तो हम बैठे रहते थे कि हेल्प कहाँ से मिलेगी, कोई चमत्कार होगा, कोई मिरेकल होगा, और कुछ होता नहीं था। बट अभी आप लोगों के पास इस तरह की टेक्निक्स हैं, इसीलिए अब मैं रोज़ाना कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ नया इनकॉर्पोरेट करके आप लोगों को देती रहती हूँ, ठीक है, ताकि आप लोग अपनी अपनी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम है उससे ईजिली बाहर निकल पाएँ। तभी तो हम अपनी विशेज़ को आगे मैनिफेस्ट कर पाएंगे, तभी तो अपनी लाइफ को आगे ब्यूटीफुल बना पाएंगे। और किसी भी प्रॉब्लम से, किसी भी मुश्किल से डरने की ज़रूरत नहीं है। हर चीज़ का अंत होता है, हर चीज़ से आप बाहर निकलोगे ही निकलोगे।
ओके, बस अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखिए, पॉजिटिव रखिए, ट्रस्ट रखिए, एनर्जीज पे ट्रस्ट रखिए। बहुत से लोग जो एक बार करके आके यहाँ पे लिख देते हैं कि कुछ नहीं हुआ, हम हमसे कुछ नहीं हुआ, उनका कुछ हो भी नहीं सकता। जिनको, जिनके अंदर पेशेंस नहीं है, एनर्जीज़ को आपने कॉल किया है, एनर्जीज़ आपके लिए वर्क करना स्टार्ट करेंगी। कोई आपके लिए बाउंड नहीं है। आप लोग ये सोच लेते हो कि हमने किसी एनर्जी को कॉल किया है तो बस वो हमारे लिए गुलाम हो गए, राइट? कि आप ऐसा सोच के और फिर अगर नहीं हुआ तो नहीं, ये सब बेकार है। तो आपके बेकार बोलने से किसी का कुछ नहीं जा रहा, आप खुद अपने आप का नुकसान करते हो, ठीक है। इसलिए थोड़ा पेशेंस रखो, अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व होने के लिए टाइम दो। हर चीज़ का एंड होता है, प्रॉब्लम्स का भी अंत होगा, आपके टेंशन्स का, आपके प्रॉब्लम्स का, आपके लाइफ में चल रहे जितने भी मुश्किलें अड़चने हैं उन सब का खात्मा होगा। लेकिन आपको सब्र रखना ज़रूरी है और इतने सारे टेक्निक्स हैं, टेक्निक्स का यूज़ करना ज़रूरी है। ओके, होप लूज़ मत करिएगा। ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम से अगर बाहर निकल सकती हैं और हिम्मत रख के, हिम्मत हारा नहीं इन्होंने, हिम्मत रखा, अन चीज़ें अपने आप सॉल्व होंगी, एनर्जीज आपके लिए काम करेंगी, डेफिनेटली करेंगी। So this is really very awesome and सबके लिए इससे यही मोटिवेशन है कि हिम्मत मत हारिए, एनर्जीज के साथ कनेक्टेड रहिए। Goddess Hecate की चाबी ऑलवेज अपने पास रखिए। मैंने इतना इजी तरीका बता दिया है कि आप फ़ोन के कवर के पीछे रख लीजिए, ओके। और बहुत सारे स्विच वर्ड्स हैं, मंत्रास हैं, चैंट कीजिए उनको, अपनी लाइफ को इजी बनाइए। कोई भी प्रॉब्लम है उसको ख़त्म करिए, ज़्यादा लंबा प्रॉब्लम्स को आप कैरी करने की ज़रूरत ही नहीं है, इंस्टेंट ख़त्म करिए। Start doing techniques, right. Self love में हाई रखिए अपने आप को, ताकि प्रॉब्लम्स तो ख़त्म होंगे ही, उसके बाद खुशियों को भी तो अट्रैक्ट करना ज़रूरी है ना, तो वो सब कीजिए। And that's all, thank you.